Hello friends, welcome back to Himachal blogs. आज मैंने चैलेंज्ड आंसर की की एप्लीकेशन बनाई है जो कि मैंने सेंड करनी है हिमाचल प्रदेश सबऑर्डिनेट बोर्ड को। तो फ्रेंड्स, आप भी इस एप्लीकेशन को एक बार चेक कर लीजिए, अगर कोई कमी है तो मेरे को बता दीजिए, या आप खुद भी एडिट कर सकते हो इस एप्लीकेशन को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता होना चाहिए ये जो एप्लीकेशन हमने कब तक भेजनी है, उनतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक भेजनी है। और इस बार इन्होंने ईमेल के थ्रू नहीं मांगी हुई है ये एप्लीकेशन, ये बोला हुआ है इन्होंने या कि तो आप खुद व्यक्तिगत तौर पे या अथवा डाक के थ्रू या इंडियन पोस्ट के थ्रू आप जो भी आपके डाउट्स हैं, चैलेंज करनी है आंसर की, उनको भेज सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस अगर कोई आप में से हमीरपुर के आसपास रहता है तो आप खुद भी जाके उसको सबमिट कर सकता है। तो <clears throat> ये मैंने कुछ एप्लीकेशन बनाई हुई है, how to challenge the answer key of Himachal Pradesh. ये मैंने लिखी है to the controller of examination HPSSSB Hamirpur. Subject डाला है यहाँ पे regarding JOIT answer key correction in series A, क्योंकि मेरे पास सीरीज़ ए थी तो मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, सीरीज़ ए के क्वेश्चन मेंशन किए हुए हैं। कॉमन क्वेश्चन होंगे ये चारों की इसमें। <clears throat> तो आगे बढ़ते हैं। रिस्पेक्टेड सर, सर और madam, most humbly I beg to state that the provisional key of JOIT post code 817 updated by the HPSSSB on dated by 3 2021. There is some question in series A that have not correct in answer key of JOIT post code 817. These question are given below with proof. तो गाइस यहाँ पे मेरा फर्स्ट क्वेश्चन था, Sukarkhad is located in which district of Himachal Pradesh. तो गाइस यहाँ पे बिलासपुर दिया हुआ है, इसका राइट आंसर, आंसर की में बिलासपुर दिया हुआ है। बट अकॉर्डिंग टू जो मैंने यहाँ पे रिसर्च की है, हमीरपुर की जो वेबसाइट है, आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है जो ये है H P Hamirpur dot I N C dot in, इस वेबसाइट में मेंशन किया हुआ है जो आपकी सुखरखड़ है, ये देखिए जो रिवर सिस्टम वाला पार्ट है इस वेबसाइट में, वहाँ पे ये यहाँ पे मेंशन किया हुआ है सुखरखड़ कहाँ पे पाई जाती है, आपकी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में ही पाई जाती है। तो गाइज़ ये तो एक प्रूफ था। और कमेंट जो मैंने पिछली वीडियो अपलोड की थी वहाँ पे किसी ने कमेंट डाला था, जो ब्लोकरा की बुक है वहाँ पे भी मेंशन किया हुआ है कि सुखरखड़ जो है आपकी हमीरपुर में है। तो मेरे, मेरे पास वो वाली बुक नहीं है, अगर आपके पास है तो काइंडली इसका प्रूफ उसके साथ, उसका स्नैपशॉट लेके इसके साथ अपलोड कर सकते हो आप। अगला क्वेश्चन था यहाँ पे जो कि मैंने कल डिस्कस किया था, what is the full form of D H C P.
तो गाइज इसका राइट आंसर तो दिया हुआ है यहाँ पे सी, बट इसका राइट आंसर था आपका डायनामिक होस्ट प्रोटोकॉल। मैंने गूगल के ऊपर चेक किया था, अगर आपके पास कोई बुक वगैरह है तो आप उसके भी पेज को अपडेट कर सकते हो, जो कि इसका फुल, राइट फुल फॉर्म है host configuration protocol, dynamic host configuration protocol है, जो कि यहाँ पे ऑप्शंस में मेंशन नहीं किया हुआ है। तो अगर आपके पास कोई बुक है तो आप उसका रेफरेंस दे सकते हो उसमें। और ये मैंने गूगल के जो प्रूफ थे डायनामिक होस्ट कंट्रोल प्रोटोकॉल डाल के भी देखा था, तब भी यहाँ पे जो इसकी फुल फॉर्म आ रही थी गाइस वो यही आ रही थी, डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। और नेक्स्ट में मैंने पूछा हुआ है, इसका जो प्रूफ लगाया हुआ है full form of D H C P, तो यहाँ पे भी यही आ रही है डायनामिक होस्ट कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, if the size of short data type in C implementation is two byte then what is the maximum value that can be stored in the variable with the this type. तो गाइस इन्होंने यहाँ पे राइट तो आंसर ये दिया हुआ है ऑप्शन सी, बट गाइस यहाँ पे इन्होंने जैसे मैंने कल डिस्कस किया था यहाँ पे मेंशन ही नहीं किया हुआ था ये शॉर्ट कौन सा डाटा टाइप है, साइन डाटा टाइप है या अनसाइन डाटा टाइप है। अगर साइन डाटा टाइप है यहाँ पे अगर मेंशन किया था तब जाके इसका राइट आंसर आना था three to seven six seven. अगर यहाँ पे मेंशन ही नहीं किया हुआ इन्होंने अनसाइन डाटा टाइप, तो इसका यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन है गाइस इस क्वेश्चन में। ये देखिए मैंने प्रूफ के साथ भी डाला हुआ है, अगर शॉर्ट डाला हो यहाँ पे तो, तो आ जाता है ये ऑप्शन सी राइट आंसर। अगर अनसाइन डाला होता है यहाँ पे मेंशन नहीं किया हुआ ना यहाँ पे कहीं भी, तो अगर अनसाइन डाला होता तो इसका आंसर ये वाला आना था यहाँ पे ऑप्शन बी। तो गाइस जो अगला क्वेश्चन है number of municipal corporation in Himachal Pradesh, तो इसका मैंने रिप्लाई डाला हुआ है यहाँ पे, sir in this question when you read in English then the answer is option D is correct, but when you read in Hindi language then the then this question is wrong. अगर हम हिंदी लैंग्वेज में रीड करते हैं तो ये क्वेश्चन गलत हो जाता है क्योंकि इसका मतलब ही कुछ और है और इसका प्रूफ मैंने ये आगे दिया हुआ है। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को क्या कहते हैं, नगर निगम कहते हैं, और नगर पालिका को क्या कहते हैं, म्युनिसिपैलिटी कहते हैं। तो बढ़ते हैं गाइस अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, assume that in the M S Excel sheet cell A contain the value of ten percent and the cell A two contain the value of five percent, then what will be the value of formula. तो गाइस ये मैंने ना परफॉर्म किया प्रैक्टिकल एम एस एक्सेल में, इसमें मैंने ये देखिए आप यहाँ पे ध्यान से देख भी सकते हो, मैंने ये वाला फॉर्मूला भी यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है। तो इसकी आउटपुट जो आ रही है गाइस यहाँ पे ये आ रही है आउटपुट ज़ीरो पॉइंट 500%, बट यहाँ पे ऑप्शन में कहीं नहीं दिया हुआ है। ऑप्शन में जो आउटपुट दी हुई है विदाउट परसेंटेज भी दी हुई है यहाँ पे इवन की। तो गाइज आप इसको भी चैलेंज कर सकते हो और ये मैंने प्रैक्टिकल करके परफॉर्म भी किया हुआ है। तो गाइज ये मेरे कुछ क्वेश्चन थे और ये एप्लीकेशन का एंड है। और एक दो क्वेश्चन और भी हैं डाउटफुल जो कि मैंने मेंशन किया हुआ है। इसमें एम एस एक्सेल की न्यू लाइन करेक्टर, ये जो क्वेश्चन है, what is the key combination use to insert a new line character in the text of a cell M S Excel worksheet. तो गाइज अगर इसका रिप्लाई अगर आपके पास है तो आप, और जो भी आपके पास रेफरेंस है तो उसको अपलोड कर सकते हो। मैंने इस एप्लीकेशन की वर्ड फाइल बनाई है जो कि मैंने अपनी ड्राइव पे शेयर कर दी है और उस शेयर का लिंक मैंने अपना वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे डाला हुआ है, तो आप उस वर्ड की फाइल को वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और ख़ुद एडिट कर सकते हो। और मेरी एप्लीकेशन में अगर कुछ कमी लग रही है आपको तो आप अपने अकॉर्डिंगली एडिट करके सेंड कर सकते हो बाय पोस्ट, या कोई बच्चा या कोई एस्पिरेंट यहाँ से हमीरपुर से है तो वो खुद जाके वहाँ पे सबमिट कर सकता है। मेरे अकॉर्डिंगली तो जो कोई हमीरपुर से है पर्सनली जाएं और वहाँ पे सबमिट करके आएँ। ये मैंने फाइल एम एस वर्ड की डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। Thank you for watching my video. जय हिमाचल एंड मेरे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हिमाचल ब्लॉग्स को, and good luck for your exam. मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.